Hello guys, welcome back to the channel. कैसे आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. Cryptocurrency market की बात करें तो यहाँ पे retail investor के माइंड में काफी चीजें चल रही होती है। He was not ready to purchase Bitcoin जब बिटकॉइन का प्राइस यहाँ पे $73,000 में चल रहा था, बिकॉज उस टाइम वो ये बोल रहा था कि बिटकॉइन तो ऑलरेडी पंप हो चुका है। नाउ बिटकॉइन यहाँ पे डंप करा, बिटकॉइन यहाँ पे आया to the levels of 56 to 57,000 dollars. उस टाइम वो परचेज नहीं कर रहा था बिकॉज अब उसको ये लग रहा था कि बिटकॉइन तो फॉल करता जा रहा है, एक लेवल वैसा नहीं आ पा रहा जहां पे हम लोग इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं। And the same is the case with the altcoins. Altcoin जब यहाँ पे पंप कर रहे थे तब हमें लग रहा था यार बहुत लेट हो चुका है मार्केट में एंट्री करने के लिए। अब जब वही altcoin आज के टाइम में हमें कम प्राइस में मिल रहा है, वेल अगेन वो क्वेश्चन आता है कि ये तो फॉल कर रहा है, इसको हम क्यों ही परचेज करें। वेल, इसी के साथ साथ एक और चीज जो है वो retail investor हमेशा सोचता है, एंड वो ये सोचता है कि कोई ऐसा crypto बताओ जो कम प्राइस में हो, एंड कम प्राइस के क्रिप्टोज ढूंढते हुए वो चला जाता है to the meme tokens. But यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो काफी अच्छे यूटिलिटी क्रिप्टोज भी हैं जो आज के टाइम में वन डॉलर के नीचे मिल रहे हैं। क्या हम लोगों को उनमें फोकस करना चाहिए? Should we get out of the jinx of only the meme token जहां पे हम लोग इन्वेस्टमेंट करने की सोचते हैं? वेल, हमारा मानना तो यही है। यस, हमारे पोर्टफोलियो में आपको काफी मीम टोकन्स मिलेंगे, बट उसी के साथ साथ काफी यूटिलिटी क्रिप्टोज भी मिलेंगे। सो ये चीज अपने माइंड से निकाल लो कि अगर आप लोगों ने वन डॉलर या वन डॉलर के नीचे कोई crypto परचेज करना है तो वो खाली मीम टोकन्स होंगे। आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे ही क्रिप्टोज के बारे में, एंड इनकी लिस्ट काफी ज्यादा लंबी है। वो क्रिप्टोज जो वन डॉलर या उसके नीचे आज के टाइम में ट्रेड हो रहे हैं, बट यस एक पोटेंशियल जरूर रखते हैं for the massive return in the upcoming bull season. कौन कौन से वो क्रिप्टोज हैं, क्या उनमें चीजें चल रही है, इन सारी चीजों के बारे में बात करने के लिए चलते हैं एक बार कॉइन मार्केट कैप में मार्केट का हाल देखते हैं एंड बात करते हैं क्या इन क्रिप्टोज में हम लोगों को इन लेवल्स में इन्वेस्ट करना भी चाहिए या इन क्रिप्टोज को अभी हम इग्नोर करते हुए चले। वेल, क्या चीजें हैं, कौन कौन से क्रिप्टोज हैं, उसके लिए फटाफट चलते हैं कॉइन मार्केट कैप में एंड समझते हैं सारी चीजें। वेल, यहाँ पे आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइन मार्केट कैप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is down 1.52%। Total market cap की बात करें दैट इज 2.3 ट्रिलियन डॉलर्स। बात करें डोमिनेंस की, बीटीसी का डोमिनेंस इज 53.5%। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इथेरियम की, द डोमिनेंस इज 15.8%। वेल, अभी वो बोरिंग फेज चल रहा है इन दी cryptocurrency मार्केट जो काफी retail investor को फ्रस्ट्रेट कर रहा है। वो इन्वेस्टर स्पेशली जो एक महीना पहले एंटर करें in the cryptocurrency market, hearing about the news of Bitcoin halving, well वो लोग डेफिनेटली यहाँ पे परेशान है बिकॉज altcoins मार्केट में टम्बल डाउन करें एज हैज बिटकॉइन। बिटकॉइन के अगर हम लास्ट वन मंथ की परफॉर्मेंस देखें तो यस ये बताता है कि मार्केट में कितनी ज्यादा वॉलेटिलिटी हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं। From the levels of approximately 51,000 हम लोग यहाँ पे फॉल करें to the levels of approximately 56 to 57,000 dollars. And यही चीज बताता है कि मार्केट में शॉर्ट टर्म में वॉलेटिलिटी हमेशा रहती है। A person who is not expecting it, कहीं ना कहीं वो बहुत बड़ी गलती करता है। वो यहाँ पे अगर परचेज करके ये सोचता है कि उसकी परचेज का मार्केट वेट कर रही थी, बस हमने परचेज करा, इसके बाद तो Crypto Market पंप कर जाएगी, वेल वो गलत है। बट उसी के साथ साथ you will have to figure out किन लेवल्स में आप लोगों ने क्रिप्टोज में इन्वेस्ट करना है। जहां पे अगर हम स्पेसिफिकली बात करें बिटकॉइन की, हमारे targets for bitcoin is approximately one lakh twenty five to one lakh fifty thousand dollar, जहां तक बिटकॉइन को पहुंचना चाहिए in the peak of the upcoming bull season. But yes, that is not written anywhere, वो कोई भी आपको गारंटी नहीं देता, ये हमारी पर्सनल ओपिनियन है। बट आज के टाइम की बात करें, एक retail investor जैसे ही cryptocurrency मार्केट में आता है, he searches for the crypto, the number one thing he looks out for is कि कौन सा crypto कितने सस्ते में हमें मिल रहा है। एंड ये एक ऐसा फैक्ट है जो कोई भी इग्नोर नहीं कर सकता। एंड आज के टाइम में अगर हम वही चीज देखें तो यस, आज के टाइम में भी काफी नए retail investor जो मार्केट में आते हैं, they search for a crypto जिनका प्राइस जो है कम चल रहा होता है, because they think कि यहाँ पे जितनी ज्यादा क्वांटिटी उनके पास होगी उतना ज्यादा प्रॉफिट वो कमाएंगे। एंड यहाँ पे भी प्रॉब्लम जो है वो खत्म नहीं होती। प्रॉब्लम यहाँ पे शुरू होती है जब वो जाता है मीम टोकन्स में एंड खाली मीम टोकन्स परचेज करके अपने पोर्टफोलियो में रख लेता है। आई एम नॉट सेइंग कि मीम टोकन्स यहाँ पे अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे, मीम टोकन्स हमारे पास भी हैं एंड आई एम श्योर काफी लोग इसको होल्ड करते हुए चल रहे होंगे विद अ पर्सपेक्टिव कि यस, मीम टोकन्स में वो रिस्क हमेशा रहता है। बट विद दैट यहाँ पे काफी अच्छे यूटिलिटी क्रिप्टोज भी हैं जो वन डॉलर या उसके नीचे आज के टाइम में ट्रेड कर रहे हैं। द फर्स्ट crypto जो यहाँ पे हम लोग टच करेंगे इज Arbitrum. Arbitrum आप लोगों को याद है जो हमारी फर्स्ट बाइंग थी that was somewhere around one dollar and twenty five cents. जब ये गया टूवर्ड्स टू डॉलर्स, काफी लोग यहाँ पे मान के चल रहे थे कि वन डॉलर तो कभी भी Arbitrum नहीं आएगा, but we holded on to it. And ये चीज आप लोगों ने खुद ब खुद डिसाइड करनी होती है। यहाँ पे अगर हम लोग देखें, Arbitrum का प्राइस जो है that reached approximately two dollars and twenty five cents. कहीं ना कहीं माइंड में वो चीजें आ रही थी कि Arbitrum कभी फॉल कर पाएगा, क्या इसको हम दोबारा उन लेवल्स में परचेज कर पाएंगे? वेल, वहां पे हम लोगों ने परचेज नहीं करा, बट डेफिनेटली यहाँ पे हम लोग इसको परचेज कर रहे हैं। एक अच्छा layer two in the cryptocurrency market जो काफी अच्छा कंपटीशन यहाँ पे दे सकता है to both Polygon Matic and OP. But people are not buying Arbitrum आज भी, बिकॉज वही चीज जो माइंड में हमेशा रहती है of a retail investor. Two dollars twenty five cents में हम लोग इसको परचेज नहीं करेंगे क्योंकि काफी अच्छा ये पंप हो चुका है ऑलरेडी। बट यस, वन डॉलर में भी परचेज नहीं करेंगे बिकॉज काफी अच्छा डंप यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। दोनों साइड में अगर आप लोगों ने परचेज नहीं करने, so yes, you are coming and wasting your time. And ये चीज हम बहुत क्लियरली बोलते हैं, एक ऐसा लेवल आपने डेफिनेटली बनाना पड़ेगा जहां पे आप उन क्रिप्टोज में वो रिस्क लोगे। अगर आप लोग Crypto Market की वो जर्नी एंजॉय करने के लिए आ रहे हो तो वो रिस्क कहीं ना कहीं आप लोगों ने लेना ही पड़ेगा। So yes, Arbitrum is there in the list, जहां पे ये चल रहा है currently at one dollar and one cent. इसी के साथ बात करें तो सुई, अनदर crypto जो वन डॉलर के आसपास चल रहा है। Yes, we'll come to those crypto जो वन डॉलर के नीचे भी चल रहे हैं। लास्ट वन मंथ की परफॉर्मेंस देखें, it is down thirty five point nine four percent.
From the levels of approximately one dollar and seventy cents it has come down to almost a dollar. लोग उस टाइम भी परचेज नहीं कर रहे थे, लोग आज के टाइम में भी परचेज नहीं कर रहे। सुई एक अच्छा crypto है in the cryptocurrency market, layer one में ही काम करता है। सुई एंड एप्टॉस दोनों के जो यहाँ पे डेवलपर्स हैं वो एक ही टीम से आए हैं। यस, आधे लोगों ने यहाँ पे एप्टॉस में काम करा, आधे लोग यहाँ पे सुई में काम कर रहे हैं। तो यस, सुई का यहाँ पे पर्सपेक्टिव काफी अच्छा है। अगर हम यहाँ पे ओवरऑल बात करें तो ऐसा नहीं है कि सुई ने यहाँ पे कोई भी रन शो नहीं करा। From the levels of almost 39 cents it touched almost two dollars. अगर यहाँ पे हम प्रीवियस ऑल टाइम हाई देखें तो two dollars and eighteen cent जो इसने अभी मार्च में टच करा था, लोग वहां पे भी परचेज नहीं कर रहे थे, लोग यहाँ पे भी परचेज नहीं कर रहे। But we on the other hand are accumulating these cryptos. ये crypto जो वन डॉलर के नीचे चल रहे हैं, वेल यहाँ पे एक एडेड एडवांटेज हमेशा रहता है ऑफ द retail investor. ये चीज आप लोग जरूर याद रखिएगा। ऑल्दो यहाँ पे अगर हम यूटिलिटी की भी बात करें तो ये दोनों के दोनों क्रिप्टोज, चाहे हम बात करें Arbitrum की एंड सुई की, काफी अच्छा कंपटीशन जो है वो मार्केट में आगे जाके प्रोवाइड कर भी सकते हैं। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें कुछ ऐसे क्रिप्टोज की जो वन डॉलर के नीचे चल रहे हैं, one of them in the list is H bar. H bar के बारे में हम लोगों ने काफी बार पहले भी बात करी है एंड आज भी बात करते हैं। हमारा buying level for H bar was approximately four cents. यहाँ पे अगर हम ओवरऑल चार्ट देखें तो यहाँ पे एच बार जो है वो फॉल हुआ था टू समवेयर अराउंड थ्री सेंट्स। हम लोगों का जो बाइंग प्राइस है that was four cents and यहाँ पे ज्यादा एच बार ने मूवमेंट शो नहीं करी बिकॉज यहाँ पे टोकन्स इसके रेगुलरली अनलॉक होते जा रहे थे। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इसके प्रीवियस ऑल टाइम हाई की, that was 57 cents. Many people believe कि यहाँ पे एच बार इस बार वन डॉलर का प्राइस जो है वो ब्रेक करके उसके ऊपर जा सकता है। वेल, अगर वो करता है तो बहुत अच्छी बात है। Ten x return current price से अभी भी हमें एच बार में मिल सकते हैं। बच्चों की हमारी बाइंग जो है करंट लेवल से काफी ज्यादा कम है। We are not touching H bar. जितने हमने परचेज करे हैं वो हमने अपने पोर्टफोलियो में संभाल के रख रखे। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें ऐसे ही कुछ क्रिप्टोज की जिनकी यूटिलिटी काफी इंटरेस्टिंग है, बट यस वो अभी उतना ज्यादा पंप नहीं हो रहे हैं, इस vechain. vechain के बारे में आप लोग काफी लोगों से सुन सकते हैं। vechain के बारे में आपने इनका टाई अप जरूर सुना होगा with UFC. Last one month में vechain has fallen 17.03%। vechain यहाँ पे आरडब्ल्यूए में भी काम कर रहा है। vechain यहाँ पे एक अलग यूटिलिटी मार्केट में प्रोवाइड करता है of the supply chain management, but along with that people are not buying vechain. अब उसके पीछे क्या रीजन है I am not sure, but last one year में it is up 77.31%। Market में लोग कंपेयर करते हैं कि यार vechain तो ओनली 77% ग्रो हुआ in the last one year, Solana को देखो 500% ज्यादा ग्रो हुआ है, सोलाना को परचेज कर लेते। Well, when you run after those crypto जो ऑलरेडी पंप हो चुके हैं, you are playing with fire. On the other hand वो crypto जिन्होंने पार्टनरशिप के ऊपर काम करा है, जिन्होंने डेवलपमेंट्स के ऊपर काम करा है, जो अभी तक उतना ज्यादा पंप नहीं हुए हैं, यस उनमें ज्यादा पोटेंशियल जरूर नजर आता है। यहाँ पे अगर हम सर्कुलेटिंग सप्लाई की भी बात करें, 83% यहाँ पे मार्केट में ऑलरेडी अवेलेबल है। प्रीवियस ऑल टाइम हाई की बात करें that was 27 cent.
Many people again believe कि वी चेन यहाँ पे 50 सेंट्स का लेवल जो है वो ब्रीच कर सकता है in the upcoming bull season. In fact काफी लोग तो यहाँ पे बोल रहे हैं कि थ्री डॉलर्स तक वी चेन जा सकता है। Our targets are completely different. हम लोगों के क्या टारगेट्स हैं वो किसी और वीडियो में बात करेंगे, बट यस वी चेन यहाँ पे एक अच्छा खासा बाय हो सकता है, स्पेशली जब से ये आर डब्ल्यू ए में वी चेन ने एंट्री बनाई है। साइमल्टेनियसली अगर हम लोग यहाँ पे बात करें algorand के बारे में, Algo another good crypto in the cryptocurrency market जिसके बारे में बहुत कम लोग बात करते हैं। ये तीन crypto हमने काफी बार डिस्कस करे। 18 सेंट्स के आसपास ये चलता है। लास्ट वन मंथ में इट इज डाउन 20.55%। यहाँ पे इसका प्राइस था अप्रॉक्सीमेटली 24 सेंट्स। लास्ट वन ईयर की बात करें 10.58% अप। ज्यादा मूवमेंट यहाँ पे एल्गो में शो नहीं हुई है। ओवरऑल अगर हम चार्ट देखते हैं एंड बात करते हैं 2021 की, तो it reach somewhere around two dollars and sixteen cents. यहाँ पे हमारे टारगेट्स या लोगों की बात करें, दे बिलीव कि यहाँ पे one dollar and fifty cents Algo को बहुत इजीली पहुंचना चाहिए। वेल वी आल्सो बिलीव कि यहाँ पे एल्गो वहां तक बहुत इजीली पहुंच सकता है। टेन एक्स रिटर्न कहीं ना कहीं करंट लेवल से हम लोग उम्मीद जरूर करते हैं algorand से। With the kind of education जो यहाँ पे एल्गो प्रोवाइड कर रहा है टू द कम्युनिटी, वेल ये कहना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा। यहाँ पे तो हमने बात करी टॉप ऑल्ट कॉइन्स के बारे में। Yes we will be covering those two crypto जिसके बारे में आप सुनना चाहते हो, बट यहाँ पे अगर हम लोग बात करें एक और crypto इन आर डब्ल्यू ए जो आज के टाइम में वन डॉलर के नीचे चल रहा है, is Ondo. Ondo currently priced at 78 cents. यहाँ पे अगर हम लास्ट वन मंथ की बात करें, it is down 1.97%, ऑल्दो ज्यादा मूवमेंट यहाँ पे शो नहीं हुई है। एक लेवल है जहां पे ONDO चलता जा रहा है। लास्ट वन ईयर डेफिनेटली काफी ग्रीन रहा फॉर ONDO, 387% up. So yes Ondo a good investment, definitely एक बाय यहाँ पे ONDO की बनती जरूर है एंड हम लोग भी वही कर रहे हैं। ONDO में हमारे रेगुलर परचेजेस चलते जा रहे हैं एट द करंट लेवल्स, जहां पे अभी चल रहा है एट अराउंड 78 सेंट्स। ONDO डेफिनेटली वन डॉलर को ब्रीच होता हुआ यहाँ पे नजर आता है, स्पेशली क्योंकि ये एक ऐसी कैटेगरी में काम करता है जो हम लोगों को काफी ज्यादा बुलिश लगती है in the upcoming bull market, जो कि है R W A. So yes Ondo can be in your radar, but क्या आप लोगों ने इन्वेस्ट करना है, कितनी क्रिप्टोज आपने परचेज करने हैं, अकॉर्डिंगली आप लोग यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें एआई की भी, एआई में देर आर मेनी crypto जो वन डॉलर के नीचे चल रहे हैं। टू ऑफ द crypto जिनको मैं पर्सनली परचेज करके अपने पास रख के बैठा हुआ हूं, one of them is EOS network. EOS हम लोगों ने बात करी जब ये 60 सेंट्स में गया था and we gave you an example. लोग यहाँ पे इसको परचेज कर रहे थे जब इसका प्राइस वन डॉलर के आसपास चल रहा था। लास्ट वन ईयर की बात करें, it gave a massive return of approximately 4142%। One dollar three cents के आसपास ये पहुंचा था in the month of March. वहां पे लोग परचेज नहीं कर रहे थे, 60 सेंट्स में भी लोग इसको परचेज नहीं कर रहे थे। प्रीवियस ऑल टाइम हाई देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हो two dollars and sixty seven cents. तो यस, ये एक और crypto है जिसकी तरफ हम लोग देख रहे हैं। हम लोगों ने इसकी बाइंग भी करी। 60 सेंट्स के ऊपर अगर हमें एओस मिलता है तो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे परचेज नहीं कर रहे, बट यस 60 सेंट्स में अगर ये वापस आता है, वी कैन लुक इनटू कि क्या हमने और एओस अपने पास रखने हैं कि नहीं रखने।
यहाँ पे अगर हम लोग एआई क्रिप्टोज के बारे में बात करें, पाल आप देख सकते हो काफी अच्छा crypto है, बट यस काफी अच्छा पंप भी हुआ है साइमल्टेनियसली zero x zero. In fact यहाँ पे एआई का सेक्टर जो है वो काफी ज्यादा बुलिश है। काफी ऐसे क्रिप्टोज मिलेंगे इंक्लूडिंग पाम ऑल्सो। पाम भी काफी अच्छा crypto है, काफी लो कैप crypto है। पाम जो है currently sitting at one dollar and one cents. काफी लोग ये बोलेंगे ये तो ऑलरेडी पंप हो चुका है। लास्ट वन मंथ की बात करें, वन ऑफ द crypto जो पॉजिटिव में चल रहा है 12.88%। लास्ट वन ईयर की अगर हम लोग बात करें 1329% अप। यहाँ पे इसने अपना प्रीवियस ऑल टाइम हाई बनाया था of two dollars and two cents in the month of March. Well वहां से 50% डिस्काउंट में आज के टाइम में मिल रहा है, but people are not buying it majorly because ये मार्केट में फॉल हुआ है। पाल एआई की तरफ भी आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे आप जीरो एक जीरो की तरफ भी देख सकते हो। ये कुछ ऐसे क्रिप्टोज हैं इन दी एआई सेक्टर जो काफी अच्छा यहाँ पे ग्रो कर सकते हैं। गेमिंग की अगर हम लोग बात करें तो यस सुपर यहाँ पे आता है जिसको हम देखते हैं, गाला आता है, बीम आता है। तो यस एक काफी अलग अलग वेराइटीज ऑफ क्रिप्टोज हैं जो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। Currently I am holding Beam, Gala हम लोगों ने परचेज करके पहले से ही रख रखा है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इम्यूटेबल एक्स टू डॉलर्स के ऊपर चला गया। Super is another good crypto जो वन डॉलर के नीचे मिलता है तो is not a bad buy. यहाँ पे आप लोग अगर थोड़ा और नीचे आते हो तो पिक्सल्स की तरफ भी देख सकते हो। नाउ यहाँ पे बात करते हैं तीन ऐसे crypto की जो टॉप ट्वेंटी में आते हैं, जो वन डॉलर के नीचे ट्रेड हो रहे हैं करंटली। यस मार्केट में उन्होंने इतना ज्यादा मूवमेंट जो है वो शो नहीं करा है। Let us start from the bottom. यहाँ पे आता है पॉलीगॉन मैटिक। पॉलीगॉन मैटिक का current price is 68 cents. Many people believe कि पॉलीगॉन मैटिक में वो बात नहीं रही जो यहाँ पे ओपी एंड Arbitrum में शो हो रही। Well you are correct and you are not correct. जहां पे हम बात करते हैं रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट की, वहां पे जितना आप नीचे जाओगे उतना ज्यादा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिलने की आपको उम्मीद रहती है। ऑब्वियसली यहाँ पे आप बात करो ओपी की एंड उसको कंपेयर करो विद पॉलीगॉन मैटिक। ओपी को यहाँ पे पॉलीगॉन को टेक ओवर नहीं करना है to give you a better return than Polygon Matic. But Polygon Matic on the other hand developments के ऊपर इसने काफी अच्छा काम करा। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें पार्टनरशिप के ऊपर काफी अच्छा काम करा। Probably one of the crypto जिसको आज के टाइम में हम लोग बहुत आराम से बोल सकते हैं is the most undervalued crypto in the cryptocurrency market, 68 cents. यहाँ पे अगर हम लोग लास्ट वन मंथ की बात करें तो यहाँ पे 23.75% डाउन। लास्ट वन ईयर की बात करें 27% डाउन। ओवरऑल अगर हम यहाँ पे चार्ट ओपन करें तो प्रीवियस ऑल टाइम हाई जो पॉलीगॉन मैटिक ने बनाया था that was two dollars and ninety two cents जो इसने बनाया था in the December of 2021। Polygon Matic जितने भी पुराने crypto हैं इंक्लूडिंग पॉलीगॉन मैटिक, वेल वो रन यहाँ पे बहुत इजीली शो कर सकते हैं and that is why Polygon is in our list. One dollar के नीचे मिलता है आज के टाइम में तो यस एक बाय जो है वो पॉलीगॉन मैटिक में जरूर बनती है। Simultaneously coming to Cardano, Cardano को लेके काफी लोग मजाक करते हैं, काफी लोगों को अच्छा लगता है, काफी लोगों को काफी बुरा लगता है ये crypto बिकॉज इतनी मूवमेंट ये शो नहीं करता। Is probably one of the crypto जो retail investor को सबसे ज्यादा फ्रस्ट्रेट करता है। लास्ट वन ईयर में it is up 19.38%, but यहाँ पे अगर हम टेक्निकली देखें 25 सेंट से it reach somewhere around 75 cents. Almost यहाँ पे थ्री एक्स रिटर्न जो है cardano ada ने दिए, बट एडीए का प्राइस यहाँ पे मूव नहीं हो रहा, that is the biggest complaint.
मेजरली क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम लोग एडीए को कंपेयर करते हैं विद सोलाना। सोलाना जो काफी ज्यादा फॉल हुआ था, वहां पे जब वो रिकवर होता है हमें वो रिकवरी शो होती है। ADA on the other hand, yes ADA जो है वो फॉल हुआ था, बट यहाँ पे जो रिकवरी है वो हमें शो नहीं होती। थ्री एक्स रिटर्न हम कुछ भी नहीं मानते। बट जहां पे हम बात करते हैं Top altcoin की, यस थ्री एक्स रिटर्न काफी अच्छा रिटर्न है। यहाँ पे आप इथीरियम से भी इसको कंपेयर कर सकते हो रिटर्न्स के मामले में। बट कार्डानो को लेके यस कुछ चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। एक काफी मेजर अपग्रेड जो है वो कार्डानो एडीए में है, रिसेंटली हमें देखने को मिलेगा। साइमल्टेनियसली कार्डानो का समिट जो कि होने वाला है इस साल इन दुबई, वो भी आप लोग अटेंड कर सकते हो। वेल कार्डानो में we are still bullish. Last crypto जिसके बारे में हम लोग बात करते हैं इज xrp. अब xrp को लेके काफी लोग हमसे क्वेश्चन पूछते हैं कि xrp के बारे में आप बात नहीं करते। वेल xrp यहाँ पे ज्यादा मूवमेंट शो नहीं कर रहा है। लास्ट वन ईयर की हम लोग बात करें, it is up only 18.22%। Yes, यहाँ पे थर्टीन्थ ऑफ जुलाई 2023 में हम लोगों ने एक पंप देखा था इन xrp, बट वो पंप जो है वो वापस नीचे आया एंड जिसके बाद xrp ने वो मूवमेंट शो नहीं करी। अगर यहाँ पे हम ओवरऑल चार्ट ओपन करें एंड समझें कि xrp ने कभी वो रिटर्न्स हमें दिए थे, यहाँ पे अगर हम लोग चले इन 2020 जहाँ पे हमने प्रीवियस बिटकॉइन हाल्विंग देखी थी, वहां पे xrp का प्राइस वाज अप्रोक्सीमेटली 17 सेंट, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। Peak of the previous bull market में xrp पहुंचा था to somewhere around one dollar and fifty five cents, almost ten x return xrp ने दी। वो crypto जिसको हम बोलते हैं कि एक स्टेबल कॉइन है in the cryptocurrency market, वो crypto जो बिल्कुल भी मूव नहीं होता, स्लोली एंड स्टेडिली अपने इन्वेस्टर को यहाँ पे टेन एक्स रिटर्न दे दिए, along with the law suit जो xrp के ऊपर चल रहा था। यस, लॉ सूट की काफी मेजर अपडेट जो है इस मंथ में एक्सपेक्टेड है from xrp, but with that xrp क्या यहाँ पे पंप होगा, दैट इज अ क्वेश्चन जो सब लोग पूछते हैं। I firmly believe so, I firmly believe कि 2021 से अच्छा परफॉर्म करेगा। इनफैक्ट अपना एक नया ऑल टाइम हाई जो xrp है इस बुल सीजन में बना सकता है। That is what I expect from xrp। आप लोगों के क्या थॉट्स हैं? ये कुछ ऐसे क्रिप्टोज हैं जिनके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए if you are coming new to the cryptocurrency market, because जहां पे हम नए आते हैं हम लोग हमेशा ये कोशिश करते हैं वो क्रिप्टोज को सर्च करने की जिनका प्राइस मार्केट में कम चल रहा होता है, एंड हम लोग यही सोचते हैं कि कौन सी ऐसी कैटेगरी है जहां पे सबसे कम प्राइस चल रहा है। All we end up doing is buying all the meme tokens. Meme tokens बुरे नहीं हैं in the cryptocurrency market, meme tokens ने वो रिटर्न्स दिए हैं। चाहे हम यहाँ पे बात करें बॉन्क की, पेपे की, यहाँ पे हम बात करें डब्ल्यू आई एफ की, शिबा की बात करें, डॉज कॉइन की बात करें, वो रिटर्न्स मीम टोकन्स देते हैं। सो यस, मीम टोकन्स में भी हम लोग इन्वेस्ट करते हैं। बट अलॉन्ग साइड दैट अगर आप लोगों को ये क्वेश्चन, ये डाउट रहता है कि मार्केट में तो कोई भी ऐसा crypto नहीं है जो काफ़ी सस्ते रेट में चल रहा हो या वन डॉलर के नीचे चल रहा हो, आज हमने बात करी उन्हीं क्रिप्टोज को लेके जिनमें एक पोटेंशियल है फॉर दी ग्रोथ, जिनकी एक यूटिलिटी है in the cryptocurrency market and जो डेफिनेटली यहाँ से काफी अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। And out of the category जहां पे हम खाली मीम टोकन देखते हैं under one dollar, what are your thoughts regarding the same? इनमें से कौन से क्रिप्टोज हैं जिनमें आप लोग इन्वेस्टेड हो? इनमें से ऐसे कौन से क्रिप्टोज हैं जिसमें आपको लगता है कि मैक्सिमम रिटर्न आप लोगों को मिल सकता है? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
With that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.